कोलकाता की ट्रेनी डॉक्टर के साथ रेप और murder केस की जांच अब सी बी आई कर रही है। कोलकाता पुलिस के लगातार बदल रहे बयानों के बीच सी बी आई ने गंभीरता से जांच करते हुए आरोपी को कस्टडी में ले लिया है। साथ ही एक्स प्रिंसिपल संदीप घोष को समन भेजा है। पुलिस के अलावा आर जी कर मेडिकल सुपरिटेंडेंट, ट्रेनी डॉक्टर के चार दोस्त और डिलीवरी बॉय सी बी आई की रडार में है। डॉक्टर से रेप और हत्या के बाद देश भर में गुस्सा है। दिल दहला देने वाली इस वारदात को लेकर कोलकाता पुलिस पर लापरवाही के गंभीर आरोप लगे हैं। ममता सरकार भी सवालों के घेरे में खड़ी है। फिलहाल सी बी आई कोलकाता पुलिस के दस बयानों की जांच कर रही है। सी बी आई की स्पेशल क्राइम यूनिट की कोशिश है कि पुलिस को मिली पहली कॉल से लेकर पूरे क्राइम सीक्वेंस की जांच अच्छे से की जाए। ऐसे में आइए आपको समझाते हैं कि सी बी आई किन मुद्दों पर जांच कर रही है और शक के घेरे में कौन कौन है। पहला शक मेडिकल सुपरिटेंडेंट पर। आरजी कर मेडिकल कॉलेज के सेमिनार हॉल में ट्रेनी डॉक्टर के साथ हुई हैवानियत की जानकारी शुक्रवार नौ अगस्त की सुबह दस बजे हुई। पुलिस को बॉडी पर चोट के निशान मिले थे, लेकिन सुपरिटेंडेंट ने पीड़ित के परिवार को फोन पर कहा कि उनकी बेटी ने आत्महत्या कर ली है। फिर भी पुलिस ने सुपरिटेंडेंट से कोई पूछताछ नहीं की और उनका बयान भी दर्ज कर लिया। शक के घेरे में डॉक्टर के चार दोस्त। सी बी आई की रडार में मृतका के चार दोस्त भी हैं। ऐसा दावा किया जा रहा है कि इन्हीं चार लोगों के साथ आखिरी बार मृतका दिखी थी और इन्हीं के साथ उसने डिनर भी किया था। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो कॉलेज के स्टाफ के बीच वायरल हो रहे मैसेजों और ऑडियो क्लिप के बाद ये दोस्त पुलिस की जांच के दायरे में आ गए हैं। अब इन पर सी बी आई की नज़र टिकी हुई है। इस दौरान सी बी आई की नज़र एक डिलीवरी बॉय पर भी है। इसी डिलीवरी बॉय ने डॉक्टर को देर रात खाना सर्व किया था। जांच एजेंसी डिलीवरी बॉय की डिटेल निकलवा चुकी है। माना जा रहा है कि जल्द ही उससे पूछताछ के लिए बुलाया जाएगा, क्योंकि ये भी ट्रेनी डॉक्टर से मिलने वाले आखिरी लोगों में शामिल है। लेकिन सबसे ज्यादा शक के घेरे में जो खड़ा है वो है कोलकाता की पुलिस। सी बी आई कोलकाता पुलिस के भी कुछ कर्मियों पर नजर रख रही है। ये क्राइम सीन पर सबसे पहले जाने वाले लोग हैं, जिन्होंने इस घटना को पहले सुसाइड बताया था। पुलिस के काम करने के तरीके पर लगातार सवाल उठ रहे हैं। इस वजह से भी पुलिस सी बी आई की रडार पर है। जांच एजेंसी जानने की कोशिश कर रही है कि जब घटनास्थल के हालात सब कुछ बयां कर रहे थे तो पुलिस ने केस को सुसाइड की तरफ ले जाने की कोशिश क्यों की। और आखिरी में आरोपी संजय रॉय। भले ही संजय सी बी आई की कस्टडी में है, जिस पर ट्रेनी डॉक्टर के साथ रेप और हत्या करने का आरोप है। जांच एजेंसी लगातार उससे पूछताछ भी कर रही है। ये पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि क्या सच में ये वारदात संजय रॉय ने ही की है या वो सिर्फ असली आरोपी या किसी और को बचाने के लिए खुद को आरोपी बता रहा है। लेकिन हम आपको बता दें कि सबसे ज्यादा जो सवालों के घेरे में खड़े हैं वो हैं कोलकाता पुलिस के अधिकारी।
कोलकाता रेप और मर्डर केस की जांच कर रहे पुलिस पर सवाल इसलिए उठे क्योंकि मौकाए वारदात पर जो सबूत मिले और घटनास्थल के हालात को देखने के बाद भी पहले इस मामले को सुसाइड बताया गया। दरअसल डॉक्टर की बॉडी अर्धनग्न अवस्था में थी। पीड़िता की बॉडी के बाएं तरफ एक जीन्स पैंट और ब्राउन रंग की इनरवियर थी। चश्मा टूटा था। दोनों आंखों और मुंह से खून निकल रहा था। चेहरे, बाएं पैर, पेट और नाखून में चोट के गहरे निशान थे। प्राइवेट पार्ट से ब्लीडिंग हो रही थी। गर्दन और दाएं हाथ की रिंग फिंगर, होठों पर चोट इंजरी के मार्क मिले। गद्दे पर काफी बाल बिखरे हुए थे और खून सूख चुका था। इन हालातों के बावजूद पहले डॉक्टर के परिजनों को सुसाइड की जानकारी दी गई। अब पुलिस ने ये सब क्यों किया, इन सारे सवालों का जवाब सी बी आई ही जांच के बाद दे सकती है। ब्यूरो रिपोर्ट, crime tak.